Hello students of eighth standard Hindi का लेसन नौ या अनमोल वाणी, वो अब हम देख रहे हैं। यह एक्चुअली दोहे हैं कबीर जी के और सूरदास जी का भी एक इसमें लेख है जो उन्होंने अपने कृष्ण भक्ति के प्रति लिखा हुआ है। तो यह अनमोल वाणी अब हम देखेंगे। संत कबीर और भक्त सूरदास इन, इनके द्वारा लिखा गया है। परिचय हमें दिया है संत कबीर के बारे में, जिनका जन्म लगभग तेरह सौ अट्ठानवे में हुआ। लगभग मतलब हमें एक्चुअली उनकी डेट यहाँ पर नहीं दी गई है। एक्चुअली जो आ, उनका सन है, किस सन में उनका जन्म हुआ एग्जैक्टली नहीं है, लगभग मतलब आसपास है तेरह सौ अट्ठानवे के आसपास, और मृत्यु लगभग पंद्रह सौ अठारह। इनका परिचय दिया है कि यह भक्तिकालीन निर्गुण काव्यधारा के संत कवि कबीर मानवता एवं समता के प्रबल समर्थक थे। तो कबीर जो थे वो जो भी उन्होंने काव्य लिखे हैं तो उसमें उन्होंने हमेशा हर इंसान को एक बराबर का दर्जा दिया है, कोई छोटा नहीं कोई बड़ा नहीं। और ह्यूमैनिटी यानी मानवता को उन्होंने हमेशा अच्छा माना है, मतलब मानवता ही सच्चा धर्म है ऐसा उन्होंने बताया है। उनकी प्रमुख कृतियाँ हैं, क्या-क्या उन्होंने लिखा है उसमें साखी, सबद, रमैनी, इन तीनों का संग्रह बीजक नामक ग्रंथ में किया गया है। ये उनकी कृतियाँ हैं। और इसी के साथ हमें नीचे भक्त सूरदास के बारे में दिया है, जिनका जन्म लगभग चौदह सौ अठहत्तर में आगरा में उत्तर प्रदेश में हुआ। ये अभी जो सन दिया है वह भी लगभग मतलब अप्रॉक्सीमेट है, उसके आसपास ही दिया हुआ है। चौदह सौ अठहत्तर के समय का उनका कहीं जन्म है और उनकी मृत्यु पंद्रह सौ तिरसठ से पंद्रह सौ इक्यानवे के बीच में बताई गई है। परिचय है कि सूरदास जी वात्सल्य रस के सम्राट माने जाते हैं। वात्सल्य यानी एक जो जिस तरह से माता पिता अपने बच्चों को प्यार करते हैं, प्रेम के जो हैं वो उस रस के सम्राट ये माने जाते हैं। आपका नाम कृष्ण भक्ति धारा को प्रवाहित करने वाले कवियों में सर्वोपरि है। ये बहुत बड़े कृष्ण भक्त थे और उन्होंने जितनी भी रचनाएं की हैं कृष्ण जी के प्रति की हैं, लिखी हुए हैं। प्रमुख कृतियां हैं सूरसागर, सूरसारावली, साहित्य लहरी, नल दमयंती आदि। अभी यहाँ पर इस पद्य संबंधी मतलब इस कविता के बारे में यहाँ पर बताया है। यहाँ संत कबीरदास ने अपने दोहों में मनुष्य को सद्गुणों को अपनाकर आगे बढ़ने को कहा है। कबीरदास जी ने यहाँ के यहाँ जो दोहे दिए गए हैं उसमें उन्होंने हमें यही संदेश दिया है कि हमें अपने आप को अच्छा बनाना है, अपने आप को अच्छे सद्गुणों से भरपूर रखना है। इसी तरह भक्त सूरदास का रचित यह पद सूरसागर महाकाव्य से लिया गया है। इसमें श्री कृष्ण की बाल सुलभ लीलाओं का वर्णन किया है। इसी तरह यहाँ पर भक्त सूरदास का पद दिया है, जो सूरसागर नामक उन्होंने बहुत बड़ा जो महाकाव्य लिखा है उसमें से लिया गया है। और श्री कृष्ण की बहुत सारी लीलाएं प्रसिद्ध हैं, उसमें उनमें से ही एक पद में उन्होंने उसका वर्णन किया है। चलिए अब हम देखते हैं, पहले कबीर के दोहे देखेंगे। देखिए, जैसा भोजन खाइए तैसा ही मन होए, जैसा पानी पीजिए तैसी वाणी होए, तैसी बानी होए। तो ये बहुत सीधी सरल भाषा में इन्होंने हमें बताया है कि किस तरह से हम अपने जीवन में अच्छे गुणों को ला सकते हैं, कि उसी एक उदाहरण के तौर पे कि जैसा भोजन खाइए, जिस तरह का भोजन हम खाएंगे वैसा ही हमारा मन हो होगा। तो यह आज भी हम हमारे घर में भी बड़े हमें ये बताते हैं कि जब भी हम खाना खाएं तो अच्छे मन और विचार से खाएं। अगर घर में खाना भी बन रहा है वह भी बहुत अच्छे विचारों के साथ में बनाया गया हो, क्योंकि अच्छे विचार से खाना बनाना और अच्छे विचारों को लाकर मन में खाना खाना भी हमारे मन पर बहुत असर करता है। इसलिए कबीर जी ने कहा है कि अगर हम अच्छा सात्विक और अच्छा बना हुआ भोजन करेंगे तो ही हमारा मन वैसा ही निर्मल होगा। मतलब निर्मल मन से जब हम सात्विक भोजन को खाएंगे तो हमारा मन भी निर्मल बनेगा। और जैसा पानी पीजिए तैसी बानी होए, मतलब जिस तरह से हम जो भी पानी भी अगर हम पीएंगे पीते हैं तो हम ऐसा इस तरह से पीना चाहिए कि मतलब अगर हम बोल रहे हैं किसी तो से तो हमारी जो वाणी है, जो हमारी बोली है, उसमें भी हमें अच्छे गुण नज़र आना चाहिए। मतलब बोलते समय भी हम अच्छी तरह से अपनी भावनाओं को व्यक्त करें, अपनी बातों को व्यक्त करें। इसलिए यहाँ पर उन्होंने हमें समझाया है कि जैसा हम भोजन खाएंगे वैसा ही हमारा मन होगा और जैसा हम पानी पिएंगे वैसी ही हमारी बोली होगी। तो चाहे हम खाना खाएं या पानी पिए तो उस समय जो भी हम ले रहे हैं वह हमें अच्छे मन से, सात्विकता से लेना है, जिससे कि हम अच्छी तरह से आ, मतलब किसी के सामने कुछ बोलें या प्रस्तुत करें तो वह भी अच्छी तरह से हमारे तरफ से उस चीज़ को जाना चाहिए। ऐसी बानी बोलिए मन का आपा खोए, औरन को शीतल करे आपो शीतल होए। कबीर जी यहाँ कहते हैं कि हमें अब ऐसी बानी बोलनी चाहिए, मतलब ऐसी बोली, ऐसी भाषा हमें बोलनी चाहिए कि मन का आपा खोए, मतलब जिससे कि किसी को कभी कोई राग या द्वेष ना आए, किसी को कोई ऐसा ना हो कि हमारे बोलने से किसी को दुख पहुँचे या किसी को गुस्सा आ जाए। तो हमें हमेशा ऐसी वाणी बोलना चाहिए जिससे किसी को आह आहत, जो कोई आहत ना होए किसी वाणी से। औरन को शीतल करे आपो शीतल होए। तो मन जब हम बोल रहे हों तो ऐसे ऐसी बोली बोलना चाहिए कि सामने वाला भी खुश हो जाए, प्रसन्न हो जाए और दूसरे जो सुनने वाला पर्सन है, जो सुनने वाला व्यक्ति है, उसको भी मतलब अच्छे शीतल लगे। हमारी जो बोलने का ढंग है वो बहुत ठंडे तरीके से होना चाहिए, मतलब जिससे हम कह सकते हैं कि वेरी स्मूथली, हमको बहुत स्मूथली बोलना चाहिए। और हम तो उसकी वजह से शीतल रहेंगे, मतलब हम तो शांत रहेंगे, लेकिन सामने वाला व्यक्ति भी सुनकर खुश होगा और शांत स्वभाव में ही रहेगा। मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि बहुत लड़ाई झगड़े वाली बातें बोलें या फिर हमें कोई कटु बातें भी किसी को बोलना है, यानी किसी से अगर हमें कोई दुख भी पहुंच रहा है तो उसे बताते समय हमें यह नहीं बोलना है कि जिस तरह कि हम किसी से झगड़े पर उतर आएँ या इस तरह से बोलें कि सामने वाला ज़्यादा दुखी हो जाए। तो हमें बोलते समय अपने आप पर बहुत नियंत्रण रखना चाहिए और हमेशा अच्छी बातें अच्छी तरह से व्यक्त करनी चाहिए। बुरा जो देखन मैं चला, बुरा न मिलिया कोई, जो दिल खोजा आपना मुझसा बुरा ना कोई। कवि कबीर बताते हैं, एक अपने एक उदाहरण के द्वारा बताएं बताते हैं कि अगर हम इस संसार में बुरा व्यक्ति खोजने जाएं, मतलब हम सभी में कभी बुराई देखने लगें, तो हम असलियत में देखेंगे कि बुरा हमें कोई नहीं मिलेगा। तो कवि कबीर कहते हैं कि जब मैं बुरा व्यक्ति ढूंढने निकला इस दुनिया में तो मुझे कोई भी बुरा व्यक्ति नहीं मिला। जो दिल खोजा अपना मुझसा बुरा ना कोई। और जैसे ही मैंने अपने दिल में झांक कर देखा तो पता पड़ा कि मुझसे बुरा तो कोई भी नहीं है। क्यों? क्योंकि हमें सामने वाले में बुराई तब नज़र आती है जब हम उसके बारे में बुरा सोचते हैं। इसलिए कबीर जी कहते हैं कि अगर मैं बुरा देखने जाता हूँ तो मुझे कोई बुरा मिलता नहीं है, लेकिन जब अपने दिल में सोचता हूँ कि अरे यह कैसे सामने वाला बुरा है, तो मुझे कैसे पता पड़ता है कि मेरा ही मन किसी को बुरा बना रहा है। इसलिए मुझे समझ में आता है कि मुझसे बुरा कोई नहीं है, क्योंकि मैं किसी के बारे में अगर बुरा सोचता हूँ तो सामने वाला मुझे बुरा ही दिखता है। इसलिए बहुत सीधी सरल भाषा में कबीर जी कहते हैं कि अगर मैं बुरा देखने चला इस दुनिया में तो मुझे कोई बुरा नहीं मिला, लेकिन जैसे ही मैंने अपने दिल में झाँक कर देखा तो मुझसे बुरा कोई भी नहीं था। तो ये थे संत कबीर के दोहे। अभी यहाँ पर हमें संत सूरदास जी के का एक जो काव्य संग्रह उसमें का एक पद यहाँ पर दिया है कृष्ण जी के बारे में। मैया कबही बढ़ेगी चोटी, कितनी बार मोहि दूध पियत भैया जन हुई छोटी। तू जो कहती बल की बेनी ज्यों है, है लांबी मोटी, कांचो दूध पियावत पची पची देत न माखन रोटी। सूर श्याम चिर जीवो दो भैया हरि हलधर की चोटी। तो यह एक पद दिया है।
जिसमें सूरदास जी ने कृष्ण जी के बाल लीला का वर्णन किया है। कृष्ण जी जब छोटे रहते हैं तो वह अपनी माँ से कहते हैं कि माँ, मुझे भी मेरे जो बाल है, मेरी जो चोटी है, वो कब बढ़ेगी, किसके जैसी? उनके भाई बलराम के जैसी। उनके भाई बलराम के जो बाल हैं वो बड़े घने और लंबे हैं। तो कृष्ण जी छोटे हैं तो वह चाहते हैं कि मेरे भी बाल भाई की तरह, भैया की तरह बड़े और मोटे हो जाएं। कितनी बार मोही दूध पियत भैया जहुई है छोटी। मैं कितने बार दूध पीता हूँ और पीने के बाद भी मुझे अभी भी मेरी चोटी छोटी ही नज़र आती है। तू जो कहती बल्कि बेनी जो है, है लांबी मोटी। और तुम कहती हो माँ कि जब मैं दूध पीऊँगा तो मेरी भी चोटी भाई के जैसी मोटी और लंबी हो जाएगी। बल मतलब बलराम जी के जैसी। कांचो दूध पियावत पची पची देत ना माखन रोटी। कांचो दूध मतलब कच्चा दूध आप मुझे पिलाती हो और फिर भी मुझे बार बार पिलाती हो। पची पची मतलब बार बार वही कच्चा दूध पिलाती हो, लेकिन मुझे आप माखन और रोटी नहीं देती हो। सूर श्याम चिरजीवो दो भैया हरि हलधर की चोटी। तो इतनी सुंदर पंक्तियाँ सुनकर सूरदास जी कहते हैं कि सूर श्याम चिरजीवो दो भैया, कि सूरदास जी बोलते हैं कि मैं ऐसे प्रार्थना करता हूँ, ऐसा मैं मेरे मन से इस तरह की प्रार्थना निकलती है कि यह दोनों भाई चिरंजीवी बहुत वर्ष एक जैसे ही रहें और इनकी जोड़ी भी हरी हलधर की, हरी मतलब कृष्ण जी, हलधर मतलब बलराम जी, क्योंकि उनको उनका एक नाम और है हलधर, तो इनकी जोड़ी हमेशा चिरजीवी रहे। तो इस तरह से सुंदर यह पद भक्त सूरदास जी ने कहे हैं। यहाँ पर हमें देखिए शब्द वाटिका में दिया है कब ही मतलब कब, चोटी मतलब चुटिया या बेनी, अजहों मतलब अब तक, कांचो मतलब कच्चा, पची पची मतलब बार बार, चिरजीवो मतलब लंबी आयु, दो यानी दोनों, हलधर यानी बलदा बलराम जी। तो यह थी आपकी छोटी सी कविता। तो आप इसे फॉलो कीजिए और प्लीज़ शेयर कीजिए। SHIVANUJA इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। Thanks for watching it.